ओम श्री महालक्ष्मी नमः। आज मार्गशीर्ष गुरुवार के दिन आप सुनेंगे माँ लक्ष्मी जी की संपूर्ण व्रत कथा, श्री लक्ष्मी चालीसा पाठ और आरती। उससे पहले जानिए आज के पंचांग के बारे में। 21 दिसंबर गुरुवार को अगहन मास का चौथा गुरुवार है। इस दिन सूर्योदय होगा सुबह सात बजकर सात मिनट, सूर्यास्त शाम पाँच बजकर इकतालीस मिनट पर, ब्रह्म मुहूर्त सुबह पाँच बजकर इकतीस मिनट से छह बजकर उन्नीस मिनट तक, अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर तीन मिनट से बारह बजकर पैंतालीस मिनट, अमृतकाल शाम सात बजकर पचास मिनट से नौ बजकर बाईस मिनट तक और इस दिन रेवती नक्षत्र रात दस बजकर नौ मिनट तक रहेगा और उसके बाद में अश्विनी नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा, जो कि बहुत ही शुभ नक्षत्र माने जाते हैं। श्री महालक्ष्मी जी की इस कथा को सुनने या पढ़ने से दुख दारिद्र्य दूर हो जाता है और महालक्ष्मी जी की कृपा से सुख, संपत्ति और ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है, सारी इच्छाएं पूर्ण होती हैं। श्री महालक्ष्मी जी के अनेकों रूप और नाम हैं। भूतल में वे छाया, शक्ति, तृष्णा, शांति, जाति, लज्जा, श्रद्धा, कांति, वृत्ति, स्मृति, दया, तुष्टि, माता, अधिष्ठात्री और लक्ष्मी के रूप में स्थित हैं। हम सब उन्हें प्रणाम करते हैं। कैलाश पर्वत पर पार्वती, क्षीर सागर में सिंधु कन्या, स्वर्गलोक में महालक्ष्मी, भूलोक में लक्ष्मी, ब्रह्मलोक में सावित्री, ग्वालों में राधिका, वृंदावन में रासेश्वरी, चंदनवन में चंद्रा, चंपकवन में गिरिजा, पद्मवन में पद्मा, मालती वन में मालती, कुंदन वन में कुंददंती, केतकी वन में सुशीला, कदम्ब वन में कदम्बमाला, राजप्रसाद में राजलक्ष्मी और घर घर में गृहलक्ष्मी, इन विभिन्न नामों से माँ की पहचान होती है। इस तरह सर्वथा चारों ओर सर्वभूत में सुपरिचित माँ लक्ष्मी जी की ये कथा है। अब हम सब मिलकर इस कथा को सुनेंगे। भारतवर्ष के सौराष्ट्र देश में द्वापर युग की ये कहानी है। सौराष्ट्र में उस समय भद्रश्रवा नाम के राजा थे। वे बड़े पराक्रमी राजा थे। चार वेद, छह शास्त्र, अठारह पुराणों का उन्हें भलीभांति ज्ञान था। उनकी रानी का नाम था सुरत चंद्रिका। रानी दिखने में सुंदर और सुलक्षणा थी और पतिव्रता थी। उन दोनों को सात पुत्र और उसके बाद एक कन्या का वरदान मिला था। कन्या का नाम उन्होंने रखा श्यामबाला। एक बार माँ लक्ष्मी जी के मन में आया कि जाकर उस राजा के राजमहल में रहें। इससे राजा को दो गुने धन दौलत की प्राप्ति होगी और वह इस धन दौलत से अपनी प्रजा को और अधिक सुख दे पाएगा।
गरीब के घर अगर रहे और उसे धन दौलत प्राप्त हो जाए तो वह स्वार्थी की तरह केवल अपने ही ऊपर खर्च करेगा। ये सोचकर श्री महालक्ष्मी जी ने एक बूढ़ी ब्राह्मण स्त्री का रूप धारण किया। हाथ में लाठी लेकर लाठी के सहारे वह रानी के द्वार तक पहुंची। हालांकि उन्होंने बूढ़ी औरत का रूप धारण किया था, फिर भी उनके चेहरे पर देवी का तेज था। उन्हें देखते ही एक दासी सामने आई। उसने इनका नाम, धाम, कर्म, धर्म सब कुछ पूछ डाला। वृद्ध ब्राह्मणी का रूप धरे हुए माँ लक्ष्मी जी ने कहा कि बालिके, मेरा नाम कमला है, मेरे पति का नाम भुवनेश है, हम द्वारिका में रहते हैं। तुम्हारी रानी पिछले जन्म में एक वैश्य की पत्नी थी। वह वैश्य गरीब था। गरीबी के कारण हर रोज घर में झगड़े होते थे और उसका पति रोज उसे मारता था। इन बातों से तंग आकर वह घर छोड़कर चली गई और जंगल में खाली पेट भटकने लगी। उसकी इस दुर्दशा पर मुझे दया आई। तब मैंने उसे सुख संपत्ति देने वाली श्री महालक्ष्मी जी की कथा सुनाई। मेरे कहने पर उसने श्री महालक्ष्मी जी का व्रत किया और उससे श्री महालक्ष्मी जी प्रसन्न हुई और उसकी गरीबी दूर हो गई। उसका घर, संसार, दौलत, संतति, संपत्ति से भर गया। बाद में पति पत्नी दोनों परलोक सिधारे। लक्ष्मी व्रत करने के कारण वे लक्ष्मी लोक में रहे। उन्होंने जितने साल महालक्ष्मी का व्रत किया उतने हजारों साल उन्हें सुख भोग मिला। इस जन्म में उसका जन्म राजघराने में हुआ है, परंतु वह श्री महालक्ष्मी का व्रत करना भूल गई है। उसे वही याद दिलाने मैं यहाँ आई हूँ। बुढ़िया की बात सुनकर दासी ने उन्हें प्रणाम किया तथा श्री महालक्ष्मी का व्रत किस प्रकार किया जाए इस बारे में पूछा। बुढ़िया रूप धारण किए हुए माँ लक्ष्मी जी ने उस दासी को पूजा की संपूर्ण विधि तथा महिमा बतलाई। इसके बाद वह दासी माता को प्रणाम कर रानी को बताने अंदर चली गई। राज वैभव में रहते हुए रानी को अपने ऐश्वर्य का बहुत घमंड हो गया था। संपत्ति और अधिकार के कारण वह उन्मत्त हो गई थी। दासी के द्वारा बताई गई बुढ़िया की बातें सुनकर वह आग बबूला होकर राजद्वार पर आकर बुढ़िया रूपधारी महालक्ष्मी जी पर बरस पड़ी। उसे ये नहीं पता था कि श्री महालक्ष्मी जी माता बुढ़िया का रूप धारण करके खुद उसके द्वार तक आई हैं। लेकिन रानी का इस तरह रूखा बर्ताव और अपना अपमान देखकर माता ने वहां ठहरना ठीक नहीं समझा। वे वहां से चल पड़ी। रास्ते में उन्हें राजकुमारी श्यामबाला मिली। उन्होंने श्यामबाला को सारी बात बताई। श्यामबाला ने अपनी ओर से श्री महालक्ष्मी जी से क्षमा मांगी। माता को उस पर दया आ गई। उन्होंने श्यामबाला को श्री महालक्ष्मी व्रत के बारे में बताया। उस दिन अगहन का पहला गुरुवार था। श्यामबाला ने पूर्ण श्रद्धा से इस व्रत को रखा। इस व्रत के फलस्वरूप राजा सिद्धेश्वर के सुपुत्र मालाधर से उसका विवाह हुआ। वह धन, दौलत, ऐश्वर्य, वैभव से मालामाल हो गई। पति के साथ ससुराल में आनंद से दिन बिताने लगी।
इधर उस रानी पर महालक्ष्मी जी का प्रकोप हुआ। फलस्वरूप राजा भद्रश्रवा का राज्य और राज कारोबार सब कुछ नष्ट हो गया। यहाँ तक कि खाने के भी लाले पड़ गए। ऐसी हालत में एक दिन रानी ने राजा से निवेदन किया कि हमारा दामाद इतना बड़ा राजा है, धनवान है, ऐश्वर्यशाली है, क्यों ना उसके पास जाया जाए, अपना हाल उसे बताए तो वह जरूर हमारी सहायता करेगा। इस बात पर राजा भद्रश्रवा दामाद के पास रवाना हुए। राज्य में पहुंचकर एक तालाब के किनारे थोड़ी देर विश्राम करने के लिए ठहरे। तालाब से पानी लेने आते जाते दासियों ने उन्हें देखा। उन्होंने विनम्रता से उनके बारे में पूछा। जब उन्हें पता चला कि वे रानी श्यामबाला के पिता हैं तो दौड़ते हुए जाकर उन्होंने रानी को सारी बात बता दी। रानी ने दासी के हाथ राज परिधान भेजकर बड़े ठाठ से उनका स्वागत और आदर सम्मान किया, उन्हें भोजन करवाया। जब वे लौटने लगे तो सोने की मोहरों से भरा हुआ घड़ा भी दिया। राजा भद्रश्रवा जब वापस लौटे तो उन्हें देखकर रानी सुरत चंद्रिका बहुत प्रसन्न हुई। उन्होंने सोने की मोहरों से भरे घड़े का मुंह खोल दिया, किंतु हे भगवान, ये क्या हुआ? घड़े में धन के बदले कोयले मिले। ये सब श्री महालक्ष्मी जी के प्रकोप से हुआ और इस प्रकार दुर्दशा में उन दोनों के कई दिन और बीत गए। इस बार रानी खुद अपनी पुत्री के पास गई। वह दिन भी अगहन मास का अंतिम गुरुवार था। श्यामबाला ने उस दिन श्री महालक्ष्मी जी का व्रत किया, पूजा की और अपनी माता से भी व्रत करवाया। इसके बाद रानी अपने घर आई। श्री महालक्ष्मी जी का व्रत रखने पर उसे फिर से अपना खोया हुआ राजपाट, धन दौलत और ऐश्वर्य प्राप्त हो गया। अब वह फिर से सुख शांति और आनंद से भरा हुआ जीवन बिताने लगी। कुछ दिनों बाद राजकन्या श्यामबाला अपने पिता के घर आई। पुत्री को अपने घर आया देखकर सूरज चंद्रिका को पुरानी बातें याद आ गईं। ये कि श्यामबाला ने अपने पिता को घड़ा भरकर कोयला दिया था और उसे तो कुछ भी नहीं दिया था। इस कारण पिता के घर पहुंचने पर श्यामबाला का किसी भी प्रकार आतिथ्य सत्कार नहीं हुआ, बल्कि अपमान ही हुआ। लेकिन उसने इस बात का बुरा नहीं माना। अपने घर लौटते समय उसने पिता के घर से थोड़ा नमक ले लिया। अपने घर लौटने पर उसके पति ने पूछा कि अपने मायके से क्या लाई हो? इस पर उसने उत्तर दिया कि मैं वहां का सार लाई हूँ। पति ने पूछा, इसका क्या मतलब हुआ भला? श्यामबाला कहने लगी, थोड़ा धैर्य रखो, आपको सब पता चल जाएगा। फिर उस दिन श्यामबाला ने सारा भोजन नमक डाले बिना बनाया और परोसा। जब पति ने खाना चखा तो सारा खाना नमक के बिना था, इसलिए बिल्कुल भी स्वाद नहीं आया। फिर श्यामबाला ने थाली में नमक डाला, जिससे अब सारा भोजन स्वादिष्ट लगने लगा। तब श्यामबाला ने पति से कहा कि यही है वह मायके से लाया हुआ सार।
पति को उसकी बात सही लगी और फिर वे दोनों हंसी मजाक करते हुए भोजन करने लगे। कहा गया है कि इस तरह जो कोई भी श्रद्धा भक्ति भाव से माँ लक्ष्मी जी की पूजा करता है उसे माँ लक्ष्मी जी की पूर्ण कृपा प्राप्त हो जाती है, सुख संपत्ति मिलती है, शांति मिलती है और सभी मनोकामनाएं भी पूर्ण होती हैं। किंतु ये सब प्राप्त होने पर भी माँ लक्ष्मी जी की पूजा को कभी भूलना नहीं चाहिए। हर गुरुवार को व्रत करके यह कथा अवश्य ही पढ़नी या सुननी चाहिए। व्रत ना भी रख पाएं तब भी इस कथा को अवश्य पढ़ना या सुनना चाहिए। इस तरह महालक्ष्मी जी की कृपा अपने भक्तों पर सदा बनी रहती है। तो ये थी महालक्ष्मी जी की व्रत कथा। अब सुनिए महालक्ष्मी चालीसा और आरती। श्री लक्ष्मी चालीसा पाठ। दोहा। मातु लक्ष्मी करी कृपा, करो हृदय में वास, मनोकामना सिद्ध कर पुरवहु मेरी आस। सिंधु सुता विष्णु प्रिय नत शिर बारंबार, रिद्धि सिद्धि मंगल प्रदे नत शिर बारंबार। यही मोर अरदास, हाथ जोड़ विनती करूं, सब विधि करो सुवास, जय जननी जगदम्बिका। सिंधु सुता मैं सुमिरो तो ही, ज्ञान बुद्धि विद्या दो मोही, तुम समान नहीं कोई उपकारी, सब विधि पुरवहु आस हमारी। जय जय जगत जननी जगदम्बा, सबके तुम ही हो स्वलंबा, तुम ही हो घट घट के वासी, विनती यही हमारी खासी। जग जननी जय सिंधु कुमारी, दीनन की तुम हो हितकारी, विनयो नित्य तुम्हि महारानी, कृपा करो जग जननी भवानी। के ही विधि स्तुति करो तिहारी, सुधि लीजे अपराध बिसारी, कृपा दृष्टि चित वो मम ओरी, जगत जननी विनती सुन मोरी। ज्ञान बुद्धि जय सुख की दाता, संकट हरो हमारी माता। क्षीर सिंधु जब विष्णु मथायो, चौदह रत्न सिंधु में पायो। चौदह रत्न में तुम सुख राशि, सेवा कियो प्रभु ही बनदासी। जब जब जन्म जहाँ प्रभु लीन्हा, रूप बदल तह सेवा कीन्हा। स्वयं विष्णु जब नर तनु धारा, लीनेहु अवधपुरी अवतारा। तब तुम प्रकट जनकपुर माही, सेवा कियो हृदय पुलकाही। अपनायो तो ही अंतर्यामी, विश्व विदित त्रिभुवन की स्वामी। तुम सब प्रबल शक्ति नहीं आनी, कह तक महिमा कहो बखानी।
मन क्रम वचन करे सेवकाई, मन इच्छित वांछित फल पाई। तज छल कपट और चतुराई, पूजहि विविध भांति मन लाई। और हाल में कहो बुझाई, जो यह पाठ करे मन लाई। ताको कोई कष्ट न होई, मन इच्छित फल पावे फल सोई। त्राही त्राही जय दुख निवारणी, त्रिविध ताप भव बंधन हारिणी। जो यह चालीसा पढ़े और पढ़ावे, इसे ध्यान लगा कर सुने सुनावे। ताको कोई न रोग सतावे, पुत्र आदि धन संपत्ति पावे। पुत्रहीन और संपत्तिहीना, अंधा बधिर कोढ़ी अति दीना। विप्र बुलाए के पाठ करावे, शंका दिल में कभी ना लावे। पाठ करावे दिन चालीसा, तापर कृपा करे गौरी सा। सुख संपत्ति बहुत सी पावे, कमी नहीं काहू की आवे। बारह मास करे जो पूजा, ते ही सम धन्य और नहीं दूजा। प्रतिदिन पाठ करे मन माही, उन सम कोई जग में नाही। बहुविधि क्या मैं करो बढ़ाई, ले परीक्षा ध्यान लगाई। करि विश्वास करे व्रत नेमा, होई सिद्ध उपजय उर प्रेमा। जय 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 लक्ष्मी महारानी, सब में व्यापित जो गुण खानी। तुम्हरो तेज प्रबल जग माही, तुम सम को दयाल को नाही। मोहि अनाथ की सुधि अब लीजे, संकट काटी भक्ति मोहि दीजे। भूल चूक करि क्षमा हमारी, दर्शन दीजे दशा निहारी। बिन दर्शन व्याकुल अधिकारी, तुम ही अक्षत दुख सहते भारी। नहीं मोहि ज्ञान बुद्धि है तन में, सब जानत हो अपने मन में। रूप चतुर्भुज करके धारण, कष्ट मोर अब करहु निवारण। कहीं प्रकार में करो बढ़ाई, ज्ञान बुद्धि मोहि नाही अधिकाई। रामदास अब कहाई पुकारी, करो दूर तुम विपत्ति हमारी। त्राही त्राही दुखारिणी, हरो बेगी सब त्रास। जयती जयती जय लक्ष्मी, करो शत्रुन का नाश। रामदास हरि ध्यान नित, विनय करत कर जोर। मातु लक्ष्मी दास पर करहु दया की कोर। इति लक्ष्मी चालीसा संपूर्णम। माँ लक्ष्मी जी की आरती। ओम जय लक्ष्मी माता, मैया जय लक्ष्मी माता। तुमको निश दिन सेवत, मैया जी को निश दिन सेवत, हर विष्णु विधाता। ओम जय लक्ष्मी माता।
उमा रमा ब्रह्माणी तुम ही जग माता, मैया तुम ही जग माता। सूर्य चंद्रमा ध्यावत नारद ऋषि गाता। ओम जय लक्ष्मी माता। दुर्गा रूप निरंजनी सुख संपत्ति दाता, मैया सुख संपत्ति दाता। जो कोई तुमको ध्याता रिद्धि सिद्धि धन पाता। ओम जय लक्ष्मी माता। तुम पाताल निवासनी तुम ही शुभ दाता, मैया तुम ही शुभ दाता। कर्म प्रभाव प्रकाशनी भवनिधि की त्राता। ओम जय लक्ष्मी माता। जिस घर तुम रहती सब सद्गुण आता, मैया सब सद्गुण आता। सब संभव हो जाता मन नहीं घबराता। ओम जय लक्ष्मी माता। तुम बिन यज्ञ न होते वस्त्र न कोई पाता, मैया वस्त्र न कोई पाता। खान पान का वैभव सब तुमसे आता। ओम जय लक्ष्मी माता। शुभ गुण मंदिर सुंदर क्षीरोदधि जाता, मैया क्षीरोदधि जाता। रत्न चतुर्दश तुम बिन कोई नहीं पाता। ओम जय लक्ष्मी माता। महालक्ष्मी जी की आरती जो कोई नर गाता, मैया जो कोई नर गाता। उर आनंद समाता पाप उतर जाता। ओम जय लक्ष्मी माता। ओम जय लक्ष्मी माता, मैया जय लक्ष्मी माता। तुमको निश दिन सेवत, तुमको निश दिन सेवत, हर विष्णु विधाता। ओम जय लक्ष्मी माता, मैया जय लक्ष्मी माता। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करके कमेंट बॉक्स में लक्ष्मी माता की जय जरूर लिखिएगा।